Students hello students welcome to my YouTube channel Vidya academy. आज हम class 11th का चैप्टर नंबर थ्री करेंगे। चैप्टर का नेम देख लीजिए, भोजन, पोषण, स्वास्थ्य एवं स्वस्थता, food, nutrition, health and fitness. ठीक है, ये पार्ट वन है आप लोगों का। पार्ट वन में हम पूरा चैप्टर COVER नहीं करेंगे, कुछ ही टॉपिक्स को COVER करना है इस वीडियो में। ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक होगा इसी चैप्टर का। तो इसमें क्या पढ़ लेंगे, आज भोजन के बारे में तो आप लोग को पता ही है। तो आज के टॉपिक में मेन क्या होगा, भोजन और पोषण। भोजन और पोषण के बारे में ही हम पढ़ेंगे। काफ़ी लेंथी चैप्टर है, इसलिए थोड़े थोड़ा करके हम इसे पढ़ेंगे। ठीक है, चलिए फिर देखते हैं इसका इंट्रोडक्शन क्या है। किशोरावस्था के बारे में तो आपको पता ही है। किशोरावस्था के आरंभ से ही किशोरों एवं किशोरियों में क्या होता है, तीव्र गति से शारीरिक, सामाजिक एवं संवेगात्मक परिवर्तन होते हैं। ये जो आप लोगों की एज है, इसमें चेंजेस बहुत ज़्यादा होते हैं। कौन से चेंजेस? शारीरिक चेंज भी होता है, सामाजिक चेंजेस भी होता है, संवेगात्मक भी परिवर्तन होता है। इसलिए किशोरावस्था को एक अवस्था ना समझकर एक ऐसी प्रक्रिया समझना चाहिए जिसमें किशोर शारीरिक स्वस्थता, मानसिक, सामाजिक विश्वास, उपयुक्त दृष्टिकोण आदि गुणों को अर्पित करके समाज में एक महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त कर सके। ऐसे में जब स्थान कैसे प्राप्त करेगा, जब बच्चे को पूरा सही देखने में भी ठीक ठाक हो, जब देखने में और काम करने में भी ठीक हो, शरीर से भी, तो लेकिन ये सब कब होगा, जब बच्चा पूरा पौष्टिक भोजन अपने खाने में लेगा, तभी वह स्वस्थ रहेगा, शरीर से भी स्वस्थ रहेगा, मानसिक तौर पे भी स्वस्थ रहेगा, सामाजिक परिपक्वता भी उसकी अच्छी होगी। किशोरावस्था में पौष्टिक भोजन खाना बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। पोषण और स्वस्थ एक सिक्के के क्या होते हैं, दो पहलू होते हैं, पोषण और स्वस्थ। अच्छा पोषण तो स्वस्थ भी क्या होगा, अच्छा होगा। स्वास्थ्य मुख्यतः हमारे पोषण पर ही निर्भर करता है। हमारा शरीर जो है किस पे निर्भर है, हम क्या चीज़ खा रहे हैं, अपनी डाइट में किन चीज़ों को शामिल कर रहे हैं, उसी पे हमारा बॉडी निर्भर करता है। इस अध्याय में हम क्या पढ़ेंगे, भोजन, पोषण, स्वास्थ्य एवं स्वस्थता के बारे में अध्ययन करेंगे। तो चलिए, पहला टॉपिक हमारा क्या है, भोजन के बारे में। क्या है, भोजन के बारे में।
भोजन क्या है? आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बिना भोजन के जीवन आप पॉसिबल ही नहीं है। जिस प्रकार पेट्रोल, डीजल आदि के बिना हम गाड़ी नहीं चला सकते, बस नहीं चला सकते, ठीक उसी प्रकार बिना भोजन के आपका शरीर काम करेगा? आपका शरीर बिल्कुल भी काम नहीं करेगा। जब आपको भोजन मिलेगा तभी आपको एनर्जी मिलेगी और जब आपको एनर्जी मिलेगी तभी आप कुछ कार्य को कर सकते हो। जैसे आपने, मैंने बताया कि पेट्रोल गाड़ी के लिए ज़रूरी है, ठीक उसी प्रकार से भोजन आपके लिए ज़रूरी है, तभी आपका शरीर काम कर सकता है। वे सभी पदार्थ जिन्हें मनुष्य ग्रहण करने के पश्चात अपनी पाचन क्रिया द्वारा अवशोषित करके विभिन्न शारीरिक कार्यों के लिए प्रयोग करता है, भोज्य पदार्थों में सम्मिलित किए जाते हैं। क्या होता है भोजन? वे सभी पदार्थ भोजन मनुष्य ग्रहण करता है और ग्रहण करने के बाद क्या करता है? उसे पचाने के द्वारा अवशोषित करके हमारे शरीर के कार्यों के लिए प्रयोग करता है, वही क्या कहलाता है? भोज्य पदार्थ में सम्मिलित किए जाते हैं, वही भोजन हमारा होता है। अब मैं आपका भोजन को उसमें उपस्थित भोजन का उसमें उपस्थित पोषक तत्व एवं कार्यों के आधार पर वर्गीकरण, classification of food on the basis of nutrients and function. Food को किस तरीके से बांटा गया है उसके Nutrients और उसके कार्यों के अकॉर्डिंग, ठीक है। दो तरीके से देख लीजिए। पोषक तत्व के आधार पर भोजन का वर्गीकरण। पहला हम कैसे बांटते हैं? पोषक तत्वों के आधार पे भोजन का वर्गीकरण कर देते हैं। दूसरा कार्य के आधार पर, कार्य के भोजन तत्वों के पोषक तत्वों के आधार पर कैसे करते हैं? पोषक तत्व <clears throat> सभी जो पोषक तत्व हैं, हमें भोजन में लगभग 50 विभिन्न रासायनिक पदार्थ पाए जाते हैं। रासायनिक पदार्थों को उनकी संरचना एवं कार्यों के आधार पर छह मुख्य वर्गों में बांट दिया जाता है, जिन्हें हम क्या कहते हैं? पोषक तत्व कहते हैं। वो छह वर्ग कौन से हैं? कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन, वसा, फैट, खनिज लवण, मिनरल्स, विटामिन्स एंड जल। ये क्या है हमारे छह पोषक तत्व हैं जिनको हम वर्गीकरण, भोजन के आधार पर इनका वर्गीकरण हम करते हैं। नेक्स्ट हमारा क्या था? कार्य के आधार पर कितने में बांटा गया है? चार में। ऊर्जा उत्पादक पोषक तत्व, किन चीज़ों से हमें ऊर्जा मिलती है, कौन से चीज़ें जो हम लेंगे पोषक तत्व, तो कार्बोहाइड्रेट, वसा और प्रोटीन खाएंगे, हमें क्या प्राप्त होगी? ऊर्जा प्राप्त होगी। शरीर निर्माण, हमारे शरीर का निर्माण कौन करते हैं, कौन से पोषक तत्व करते हैं? प्रोटीन, खनिज और जल।
हमारे शरीर को सुरक्षा प्रदान करते हैं। जैसे कि आप घर के अंदर हो तो घर के बाहर एक गार्ड लगाते हो, सिक्योरिटी लगाते हो, क्यों? ताकि घर के अंदर आप कोई बिना परमिशन के अंदर ना आ सके। तो वो क्या है आपके? सुरक्षात्मक होते हैं, सुरक्षा करने के लिए होते हैं। ऐसे ही हमारे शरीर के अंदर सुरक्षात्मक पोषक तत्व कौन होते हैं जो हमारे शरीर के अंदर बीमारियों को नहीं जाने देते हैं? उसके लिए हमें क्या खाना पड़ेगा? विटामिन, खनिज लवण और जल का सेवन अपने भोजन में करना पड़ेगा, तभी हमारे अंदर कोई बीमारी या इन, ये चीज़ हमारे अंदर बीमारियों को आने नहीं देंगे। ठीक है? अब क्या है? नियमात्मक पोषक तत्व कौन से होते हैं? जल एवं फोक रफेज जो फाइबर वाले फ़ूड होते हैं फोक और जल। ये हमारे डेली रूटीन के हैं मतलब नियमात्मक मतलब हमें लेना चाहिए रूटीन में, इन्हें छोड़ना नहीं चाहिए। तो कार्य के आधार पर हमने भोजन का वर्गीकरण देख लिया और पोषक तत्वों के आधार पर छह भागों में बांटा गया है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं भोजन के कार्य। भोजन के तीन तरीके के कार्य होते हैं, शारीरिक कार्य, मनोवैज्ञानिक कार्य, सामाजिक एवं सांस्कृतिक कार्य। भोजन के तीन कार्य हैं। शारीरिक कार्य क्या है? जब हम खाएँगे, भोजन करेंगे तो हमें क्या मिलेगी? ऊर्जा मिलेगी, तंतुओं का निर्माण होगा, रोगों से बचाएगा हमें भोजन। शारीरिक कार्यों के शारीरिक कार्यों का सुचालन भी सही ढंग से करे कर, हो, संपन्न होगा और हमारा शरीर क्या होगा? स्वस्थ होगा। कब? ये क्या है? हमारे भोजन के कार्य हैं। किसमें? शरीर के अंदर। शरीर के अंदर भोजन के ये कार्य होते हैं और इनके अलग अलग वर्गों में भी बांटा जाता है। ये देख लीजिए, भोजन के कार्य, शारीरिक कार्य, मनोवैज्ञानिक कार्य और सामाजिक और सांस्कृतिक कार्य। शारीरिक कार्य क्या होता है? भोजन हमें क्या करता है? ऊर्जा प्रदान करता है, तंतुओं का क्या करता है? निर्माण करता है, रोगों से बचाता है, बीमारियों से बचाता है, शरीर को सुचारू रूप से चलाना इसी का कार्य होता है भोजन का। शरीर भी हमारा सुचारू रूप से तभी कार्य करता है। ऊर्जा प्रदान कैसे करता है? ऊर्जा हम भोजन खाएँगे तो हमें ऊर्जा प्राप्त होगी और हमें ऊर्जा प्राप्त होगी तो हम कोई कार्य कर सकते हैं, खेल सकते हैं, पढ़ सकते हैं, जो भी कार्य है उसे हम कर सकते हैं। आंतरिक कार्य भी तभी कर सकते हैं जब हमें ऊर्जा प्राप्त होगी तो तो हम सांस भी ले सकते हैं, भोजन का पाचन, रक्त का परिसरण आदि भी ऊर्जा की, इसके लिए भी हमें किसकी आवश्यकता होती है? ऊर्जा की आवश्यकता होती है। और ऊर्जा हमें कब मिलेगी? जब हम खाना खाएँगे। ठीक है, जैसे कि आप देखते हो जब कभी फास्ट रखते हो, उस दिन आपको कुछ भी करने का मन नहीं करता। क्यों नहीं करता बेटा? उस दिन भी आप खाते तो कुछ हो, लेकिन जो हमें ज़रूरत है वो चीज़ें आपको नहीं मिलती और उस दिन आपके अंदर, शरीर के अंदर एनर्जी नहीं आती, फिर आपका पढ़ाई में भी मन नहीं लगता। तो इसीलिए कहते हैं शारीरिक भोजन का क्या होता है, शारीरिक कार्य में भी मदद करता है। यह हमें क्या करता है, ऊर्जा प्रदान करता है। आप ये देख सकते हो खुद, कार्बोहाइड्रेट का क्या काम है, ऊर्जा प्रदान करना। कार्बोहाइड्रेट का क्या कार्य है, ऊर्जा प्रदान करना। कहाँ से मिलता है? अनाज, दालें, जड़, पानी, सब्जियाँ, गुड़, चीनी। प्रोटीन का क्या काम है? टूटे फूटे तंतुओं की हमारे शरीर के अंदर अंदर मरम्मत करता है। जब हम प्रोटीन युक्त भोजन करते हैं तो वो हमारे कहीं चोट लग गई, तंतुआ हमारे टूट गए या नए तंतु जो बन रहे हैं उनमें किसकी मदद, कौन मदद करता है? प्रोटीन। और प्रोटीन हमें किससे मिलता है? दालें से, दूध से, दूध से बने पदार्थ से, मांस, मछली आदि से। फैट, वसा, ये किससे मिलता है हमें? इसका कार्य क्या होता है? ऊर्जा व चिकनाहट प्रदान करना। हमारे शरीर के अंदर एनर्जी प्रदान करता है और हमारे शरीर को चिकनाहट, ड्राईपन आपके अंदर नहीं रहता, चिकनाहट, कोमल शरीर बनाता है। ये कहाँ से मिलता है हमें? घी, तेल, मक्खन, सूखे मेवे आदि से मिलता है। अब है हमारा विटामिन एवं खनिज। इसका कार्य क्या है? ये रोगों से लड़ने की क्षमता बढ़ाना व शारीरिक स्वस्थता बनाए रखना। विटामिन का क्या काम है? ये रोगों से लड़, बीमारियों से लड़ने की, हमारे अंदर इम्यून पावर को बढ़ाता है। कौन? विटामिन। तभी तो इस समय कहा जा रहा है कोरोना चल रहा है, तो अपनी इम्यूनिटी को बढ़ाओ। इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए कहा जाता है ना, फ्रूट, विटामिन, फ्रूट्स वगैरह खाओ, खनिज वाली चीज़ें खाओ। क्यों? क्योंकि ये हमें इम्यून सिस्टम, हमारे अंदर बीमारियाँ नहीं आने देते, सुरक्षा का काम करते हैं, गार्ड बने रहते हैं ये हमारे शरीर के अंदर। ये कहाँ से मिलते हैं हमें? फल और सब्जियाँ से। जल क्या कार्य होता है? शारीरिक क्रियाओं का नियंत्रण एवं संचालन करना। जो हम शरीर, अपने शरीर से क्रियाएं करते हैं, वर्क करते हैं, उनका ये कंट्रोल करता है और उनका संचालन करता है। जल व अन्य तरल पदार्थ कहाँ से मिलता है हमें? कोई भी लिक्विड चीज़ से और जल से। फोक, रफेज, फाइबर जो होता है, निष्कासन क्रियाओं का संचालन करता है। जो हम खाते हैं उसको निकालता है। ये मिलता कब से, किस चीज़ से? रेशे युक्त भोजन से, फ्रूट से, सब्जियों से, लेकिन जिसमें रेशे होते हैं। जो जैसे कि कोई चीज़ खाते हो, फल या सब्जी, तो आपके दांतों में रेशे फंस जाते हैं ना, वही होता है वो फोक, उसी से हमें प्राप्त होता है। ठीक है, अब आपने देख लिया, ये चीज़ें देख ली, तो हमें कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन किन चीज़ों से मिलता है और इनके प्राप्ति के साधन क्या है, ये बता दिया मैंने। प्राप्ति के साधन इनके पहले ही देख लिया आपने, ठीक है। अब तंतुओं का निर्माण, शरीर के कार्य के अंदर आपका ये भी था ना, तंतुओं का निर्माण करता है भोजन, हमारे तंतुओं का निर्माण करता है, ये हमारी शारीरिक क्रिया में काम करते हैं। जैसे क्या होता है, मनुष्य के संपूर्ण जीवन का अर्थात जन्म से लेकर मृत्यु तक तंतुओं का निर्माण होता रहता है। कोई तंतु नष्ट होते हैं, कोई नए तंतु बनते रहते हैं। तो यही क्या होता है, तन शारीरिक वृद्धि आहार के द्वारा हम क्या करते हैं, अपने विभिन्न अंगों में लगातार बढ़ोतरी उनके कार्य करने की क्षमता में विकास करता है। टूटे फूटे तंतुओं को पुनः निर्माण अथवा मरम्मत, जो टूट फूट गए हैं तंतु हमारे, उनका क्या करता है, ये पुनः निर्माण करता है और उनको रिपेयर करता है, नए तंतु फिर बन जाते हैं। ठीक है, ये क्या था, तंतुओं का निर्माण। ये सब मैंने बता दिया आपको, बार बार नहीं बताना कि प्रोटीन किससे मिलता है और खनिज लवण किससे मिलता है। तीसरा इसमें क्या था, शारीरिक कार्य में कार्य में रोगों से बचाव, बीमारियों से बचाने का कार्य किसका होता है, भोजन का। और कौन सी चीज़ें हमें खानी पड़ती हैं उसके लिए, विटामिन एवं खनिज लवण। क्या खाने पड़ते हैं, विटामिन, जो हम जिन भोज जिनमें विटामिन पाए जाते हैं उन चीज़ों का आप सेवन करोगे, फल फ्रूट का और खनिज लवण जिसमें पाए जाते हैं। ठीक है, यही कारण है कि जो व्यक्ति कमज़ोर होते हैं उन्हें कोई भी बीमारी जल्दी अपने कब्जे में ले लेती है, क्योंकि उनका इम्यून सिस्टम पावरफुल नहीं होता, वो बीमारी से लड़ नहीं पाते, इसलिए उनको कोई बीमारी जल्दी से अटैक कर लेती है। तो इम्यून सिस्टम को हमें अपने बढ़ा के स्वस्थ रखना चाहिए, ये ज़रूरी है। तो इसलिए हमें प्रत्येक चीज़ें खानी चाहिए, क्योंकि हमें ऐसा नहीं होता कि एक चीज़ से हम सोचें कि हमने दूध पी लिया तो हमें सारे प्रोटीन, विटामिन, मिनरल सब मिल गए, ऐसा कभी नहीं होता। किसी एक चीज़ में कोई तत्व ज़्यादा होता है, किसी में विटामिन ज़्यादा होता है तो किसी में प्रोटीन ज़्यादा होता है। इसलिए हमें अपने भोजन में हर एक चीज़ का लिमिट में सेवन करना चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट देख लीजिए, शरीर को सुचारू रूप से चलाना। लास्ट इसमें था शारीरिक, उसमें कि शरीर को सुचारू रूप से चलाना किसका कार्य होता है, हमारे भोजन का कार्य होता है। शरीर के विभिन्न पोषक तत्व होते हैं, कौन कौन से, कार्बोस, प्रोटीन, वसा, विटामिन, खनिज लवण की आवश्यकता हमारे शरीर को होती है। ठीक उसी प्रकार सुचारू रूप से चलाने के लिए हमारे शरीर को सही से वर्क करे तो किसकी ज़रूरत होती है, जल एवं फोक की ज़रूरत होती है। ये भी हमारी क्या करते हैं, शारीरिक क्रियाओं को नियमन के लिए जल आवश्यक है। और मल निर्माण एवं निष्कासन के लिए आहार में क्या जरूरी होता है, फोक होना आवश्यक है, तभी आपका पेट साफ होगा। आप ऐसी फोक <clears throat> फाइबर युक्त चीज़ें खाओगे तो आपका पेट भी साफ रहता है।
अब ये था आपका शारीरिक कार्य के पढ़ लिए चार पार्ट्स। अब आपका क्या था? मनोवैज्ञानिक कार्य। क्या है? मनोवैज्ञानिक कार्य। मनोवैज्ञानिक कार्य क्या है? कि आप कुछ खाए और आपको उससे संतुष्टि मिली। संतुष्टि मिलेगी तभी तो आपको माइंड आपका क्या कह रहा है? आप जो चीज़ खा रहे हो, आप फेवरेट चीज़ें होंगी तो आपको उससे ज़रूर संतुष्टि मिलेगी। लेकिन आपकी कोई चीज़ फेवरेट नहीं होगी, ज़बरदस्ती खिलाएगा तो आपका माइंड क्या करेगा? तो उस समय काम नहीं करेगा, आपको उससे संतुष्टि प्राप्त नहीं होती है। जैसे कि एक छोटा बच्चा है, रो रहा है तो उसका, उसे माँ का दूध पिला दिया जाता है बेटा तो वो क्या हो जाता है? चुप हो जाता है, क्योंकि उसकी ज़रूरत क्या थी? दूध की ही थी और दूध से ही उसे संतुष्टि मिलती है तो उसे वहाँ पे अनुभव होता है और प्रसन्नता मिलती है। ऐसे ही आप अलग अलग पकवान खाते हो, यदि आपका फेवरेट है तो उससे आपको संतुष्टि मिलती है। तो यही क्या होता है, हमारा मनोवैज्ञानिक कार्य होता है। मनुष्य को वही भोजन अधिक स्वाद, मानसिक संतुष्टि प्रदान करता है जो वह प्रतिदिन खाता है। यही कारण है कि मनुष्य किसी प्रकार के परिवर्तन या नए भोजन को अपनाने में क्या करता है, संकुचित महसूस करता है। मनुष्य को जो चीज़ें हैबिट में आ चुकी हैं आपको, जैसे कि हम खाना हमारे वहाँ बनता है तो जो चीज़ हमारे वहाँ हैबिट में है कि ये चीज़ बनता है हम वो खाते हैं, वही उसी चीज़ से आपको खाने में संतुष्टि मिलेगी, लेकिन दूसरा आप खाओगे तो उससे आपको संतुष्टि नहीं मिलेगी। ये हमारा क्या था, मनोवैज्ञानिक कार्य। तीसरा क्या है आपका, सामाजिक कार्य। सामाजिक कार्य क्या है? सामाजिक कार्य में क्या आ जाएगा? भोजन जो है अब हम कर रहे हैं, आपके पड़ोस में कोई है तो उस कुछ अच्छा बनाए तो आप क्या करते हो, उनको भी दे आते हो, लीजिए आप भी खाइए, आज मैंने ये बनाया है, देते हो ना। तो इससे क्या है कि हम मिल बांट के खाते हैं, तो इससे हमारे संबंध क्या हो जाते हैं, और भी अच्छे मीठे होते हैं। हम एक दूसरे की हेल्प करते हैं, एक दूसरे को कुछ बनाया, उन्होंने बनाया तो आपको दे देंगे। ऐसे खाना बांट कर खाने से क्या होती है, हमारी मित्रता बढ़ती है। ये मित्रता का क्या माना जाता है, प्रतीक माना गया है, जो पहले भी चलता था और आज के युग में भी ये सत्य है। जैसे कि कोई बर्थडे पार्टी, कोई गेस्ट आता है घर में तो हम डिफरेंट टाइप ऑफ फूड्स बनाते हैं, उनको सर्व करते हैं ताकि उन्हें अच्छा लगे, वो खुश हों खा के। ऐसे ही घर में कोई पार्टी हो, बर्थ बर्थडे पार्टी या हम लोगों को बुलाते हैं तो डिफरेंट टाइप ऑफ फूड्स उन्हें क्या करते हैं, हम बना के खिलाते हैं। तो ये क्या है, आपस में संबंध हमारे इससे क्या होते हैं, अच्छे होते हैं। सांस्कृतिक कार्य क्या होता है, कोई फेस्टिवल है तो आपके पड़ोस में कोई <clears throat> जैसे हिंदू है या जो अलग कास्ट के भी लोग रह रहे हैं वो मना रहे हैं तो वो आपको बुला रहे हैं या वो अपनी फूड आपसे शेयर कर रहे हैं और आप उनसे शेयर कर रहे हो, तो ये क्या है, इससे आपके सांस्कृतिक कार्य का भी बढ़ावा बढ़ावा हो रहा है।
वो आपके फेस्टिवल को समझ रहे हैं, क्या बनता है, वो खा रहे हैं और इंजॉय कर रहे हैं तो आपस में मित्रता इससे बढ़ती है। ये क्या हमारे सामाजिक कार्य, भोजन के कार्य क्या थे? शारीरिक कार्य, मनोवैज्ञानिक कार्य और तीसरा क्या था? सामाजिक और सांस्कृतिक कार्य। ठीक है, अब है पोषण। पोषण क्या है? आसान शब्दों में कहें तो शरीर में कार्य करता हुआ भोजन ही क्या कहलाता है? पोषण कहलाता है। सिंपल से शब्द में Nutrition की बात हो रही है तो कहा जाता है क्या होता है? शरीर में कार्य करता, जब हम भोजन खा रहे हैं, वो कार्य कर रहे हैं, वही हमारा क्या है? पोषण होता है। पोषण उन सभी प्रक्रियाओं का योग है जिनके द्वारा प्राणी जीवित रहने के लिए आवश्यक पोषक तत्व प्राप्त कर उनका उपयोग करता है। भाई हमें जीवित रहना है तो हम अलग अलग पोषक तत्व लेंगे तथा शारीरिक विकास, टूटे फूटे तंतुओं का निर्माण, शारीरिक कार्य संपन्न कर हेतु ऊर्जा प्राप्त हमें इसी से, पोषण से होती है। पोषण वह विज्ञान है जिसके द्वारा हमें निम्न प्रक्रियाओं का ज्ञान होता है। कौन सी प्रक्रिया का ज्ञान होता है भाई हमें पोषण के द्वारा? कौन सा विज्ञान है देख लेते हैं। जीवित प्राणी द्वारा ग्रहण किए गए भोजन की पाचन क्रिया, जो हम भोजन कर रहे हैं उनकी पाचन क्रिया भी होती है भाई। पचे हुए पौष्टिक तत्वों की रक्त में अवशोषण की क्रिया, जो हम खा रहे हैं, जो हमारा भोजन पच रहा है, वो जाके फिर किसमें मिलता है? हमारे ब्लड में, उनको एब्जॉर्ब, ब्लड हमारा क्या कर लेता है, उसे एब्जॉर्ब कर लेता है। प्रत्येक अवशोषित पोषण तत्व की शरीर कोशिकाओं द्वारा उपयोग की क्रिया। अब फिर क्या होता है उसके बाद, ये हमारी शरीर की कोशिकाएँ जो हैं, सेल्स जो हैं, वो उसे क्या कर लेती हैं, एब्जॉर्ब कर लेती हैं, उन्हें यूज़ करती हैं नई कोशिकाओं बनाने के लिए। अब है पोषण विज्ञान के द्वारा मनुष्य शरीर की वृद्धि, विकास, कार्य क्षमता, क्रियाशीलता, स्वास्थ्य, मनोवृत्ति व व्यवहार से संबंधित सभी आवश्यकताओं व प्रक्रियाओं जिनका आहार से स्पष्ट संबंध है, अध्ययन किया जाता है। पोषण की स्थिति की परिभाषा अभी बताया, स्थिति की परिभाषा भी देख लीजिए, न्यूट्रिशनल स्टेटस। प्रत्येक जीवित प्राणी भोजन ग्रहण करता है, जो भी जिन इस पृथ्वी पे है वो भोजन जरूर ग्रहण करता है। पोषण प्रक्रिया द्वारा उसका शरीर में उपयोग करता है, जिससे उसके शरीर का निर्माण व विकास होता है। भोजन करता है भाई, इस अर्थ पे आया तो भोजन करेगा, उससे उसके शरीर का निर्माण भी होगा, विकास भी होगा। अतः पोषण की स्थिति उस व्यक्ति की स्वास्थ्य की स्थिति से संबंधित है। इसका अनुमान व्यक्ति के शरीर के भार से, डील डौल आकार आदि से लगाया जा सकता है कि पोषण स्थिति निम्न प्रकार की हो सकती है। अब आप किसी को देखते हो तो क्या अंदाजा लगाते हो? कोई स्वस्थ व्यक्ति होगा तो आप कहते हो कि हाँ ये खाने पीने वाला सही से खाता है, और कोई एकदम जिसके अंदर एनर्जी ही ना हो, वर्क ना कर पाता हो, उससे देख के आप क्या अंदाज़ा लगाते हो? अरे ये तो पोषण युक्त भोजन नहीं खाता होगा, ये बस क्या खाता होगा, मैगी चाउमीन खाता होगा, तभी इसके अंदर क्या है, एनर्जी नहीं है। अब पोषण स्तर के प्रकार, सुपोषण और कुपोषण, दो प्रकार होते हैं पोषण के, सुपोषण और कुपोषण। कुपोषण के अंदर और तीन भागों में बांटा गया है, अत्यधिक पोषण, अपर्याप्त पोषण और असंतुलित पोषण। सुपोषण क्या होता है? जब हम अच्छा भाई भोजन कर रहे हैं, सभी पोषक तत्व अपने भोजन में शामिल कर रहे हैं तो हम स्वस्थ हैं, गुड Nutrition ले रहे हैं तो हमारा बॉडी क्या है, स्वस्थ है, किसी से बीमारी के बीमारियों से लड़ने की क्षमता हमारे अंदर है, कुछ कार्य भी कर सकते हैं, हमारा शरीर भी अच्छा कार्य करेगा। उत्तम पोषण द्वारा ही व्यक्ति उत्तम स्वस्थ ग्रहण करता है। ठीक है, लक्षण क्या होते हैं आप देख सकते हैं, शरीर का भार, आकार, अनुपात सामान्य रहता है, मांसपेशियां पूर्ण रूप से विकसित होती हैं, श्लेष्मिक झिल्ली भी पूर्ण रूप से स्वस्थ एवं कांतिमान होती हैं, शरीर के चमकील बाल क्या होते हैं, चमकीले चिकने होते हैं, आंखें स्वस्थ होती हैं, दांत एवं अस्थियां मजबूत होती हैं, सिर तना हुआ, सिर सीना उठा हुआ, कंधे सपाट और पेट अंदर होते हैं। यदि हम स्वस्थ भोजन, गुड गुड Nutrients लेते हैं अपनी डाइट में तो हम फिट रहते हैं। ठीक है, अब क्या है कुपोषण। कुपोषण का क्या अर्थ है? अव्यवस्थित पोषण। पोषण तो ले रहे हैं लेकिन एक कोई वो नहीं है उसका कि हम क्या चीज़, कोई एक ही चीज़ ज़्यादा ले ले रहे हैं अपने भोजन में। प्रोटीन ले रहे हैं तो प्रोटीन ही ले ले रहे हैं, दूसरी चीज़ें नहीं ध्यान दे रहे हैं अपने भोजन में, तो ये क्या होता है हमारा कुपोषण। तो व्यक्ति क्या हो जाता है, कुपोषण का शिकार हो जाता है। जब मनुष्य को उसकी शारीरिक आवश्यकताओं के अनुकूल उपयुक्त मात्रा में सभी पौष्टिक तत्व नहीं मिलते हैं या आवश्यकता से अधिक मिलते हैं, पौष्टिक तत्व उसे मिलते ही नहीं हैं या फिर मिलते हैं तो ज़्यादा मिल जाते हैं, तो यही क्या होता है, तब क्या होता है तो कुपोषण, तो उसे क्या हो जाता है, कुपोषण हो जाता है। कुपोषण के कारण मनुष्य की शरीर की वृद्धि, विकास, कार्यशीलता पर भी बहुत ज़्यादा कुप्रभाव पड़ता है। गंदा वातावरण, संक्रमण आदि कुपोषण की स्थिति को उग्र कर देते हैं। इनकी भी तीन अवस्था आपने देखा था, अपर्याप्त पोषण, अत्यधिक पोषण। अपर्याप्त पोषण क्या होते हैं? जब जैसे एक शरीर को जितनी मात्रा में पौष्टिक तत्वों की जरूरत होती है उतना नहीं लेते, उसके कम लेते हैं, तो ये क्या कहलाता है, हमें अपर्याप्त पोषण कहते हैं। इसके परिणाम स्वरूप क्या होता है, शरीर का वृद्धि और विकास सही ढंग से नहीं, हम जब पौष्टिक तत्व सही से नहीं लेंगे, कम मात्रा में लेंगे, तो हमारे शरीर का विकास, वृद्धि और विकास सही ढंग से नहीं होगा। ठीक है, और अलग-अलग पौष्टिक तत्वों के हीनता जनित रोग भी उत्पन्न हो जाते हैं। अत्यधिक पोषण से क्या होता है, जब शरीर की आवश्यकता के अनुकूल उपयुक्त मात्रा से आप अधिक पौष्टिक तत्व ले लेते हो तो भी आपके लिए सही नहीं, आपके शरीर के लिए एक लिमिट है। कम लेना भी सही नहीं है और ज़्यादा अधिक लेना भी शरीर के लिए सही नहीं है। आपको क्या होता है, स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होती है विटामिन ए, विटामिन डी, लोहा आदि। कुछ विशेष पौष्टिक तत्वों की अधिकता, कुछ विशेष पौष्टिक तत्वों को हम अधिक मात्रा में ले लें, जैसे कि विटामिन ए, विटामिन डी और लोहा को हम अपने शरीर के अंदर अधिक मात्रा में ले लें तो भी ये हमारे शरीर के लिए सही नहीं है। इससे मोटापा भी अत्यधिक पोषण के, मोटापा भी अत्यधिक पोषण के परिणाम स्वरूप ही होता है। ठीक है, थर्ड क्या था, असंतुलन। विभिन्न पौष्टिक तत्वों की मात्रा संतुलित नहीं होती तो इसे क्या कहते हैं हम, असंतुलन के कारण भी स्वास्थ्य पर हमारे क्या होता है, कुप्रभाव पड़ जाता है। ये मैंने अभी दिखा दिया, असंतुलन भी दिखा दिया। ठीक है, जब नेक्स्ट चलते हैं पोषक तत्वों के अंदर। पोषक तत्व वही चीज़ें हैं भाई जो छह आपके पोषक तत्व हैं। भोजन, पोषक तत्व भोजन में उपस्थित तत्व हैं। पोषक तत्व क्या है, Nutrients क्या है, जो हमारे भोजन के अंदर उपस्थित हैं, जिनके शरीर को पर्याप्त मात्रा में आवश्यक होती है। स्वस्थ रहने के लिए सभी पोषक तत्वों की जरूरी है, आवश्यकता है। प्रोटीन, कार्बोज, वसा, विटामिन, खनिज, जल, रेशा, आप यही पढ़ोगे, यही सारी चीज़ें आप पढ़ोगे जब से पढ़ रहे हो इन्हीं पोषक तत्वों के बारे में। निम्नलिखित तालिका में आपके दिए गए हैं, आपको देख लेना है ये। ठीक है, मैं जैसे कि मैंने बताया था प्रोटीन के कार्य क्या हैं, कहाँ से मिलते हैं और इनकी कमी से क्या होता है, ये आप देख लोगे। प्रोटीन की कमी से देखो विकास की गति रुकना, शरीर अस्वस्थ होना, बच्चों में बीमारियां हो जाती हैं। कौन सी प्रोटीन की कमी से? क्वासिरकॉर। कौन सी बीमारी होती है? क्वासिरकॉर और मरामस जैसे रोग बीमारियां हो जाती हैं। और प्रोटीन का कार्य क्या है? शरीर तंतुओं का निर्माण करते हैं, एंजाइम, हार्मोन, हीमोग्लोबिन एवं रोग प्रतिकारक आदि के निर्माण में सहायक होते हैं। कार्बोज का आप देख सकते हो, आप इसकी कम मात्रा में लोगे तो थकावट हो जाएगी और शरीर भी क्या हो जाएगा, कमज़ोर हो जाएगा। किससे मिलता है पहले बता दिया गया, देख लोगे। तो इन चीज़ों को आप चार्ट में नोटिस करोगे। वसा से देख लीजिए, शरीर हमारा क्या हो जाएगा, शुष्क हो जाएगा, वसा विलय विटामिन प्राप्त नहीं होगा। और इसका कार्य क्या है, ऊर्जा प्रदान करना और वसा में घुलनशील विटामिन प्रदान करना। एक ग्राम वसा में कितने कैलोरी होते हैं? नौ कैलोरी। एक ग्राम वसा में नौ कैलोरी होते हैं। और वसा किन चीज़ों से मिलता है आपको दिख रहा होगा, मक्खन, घी, वनस्पति, आप ये चीज़ें आपको पता भी होंगी पहले से। विटामिन ए देख लो, विटामिन ए की कमी से क्या होता है, आँखों की प्रॉब्लम होती है ना, रतौंधी, आँखों में धब्बे, आँख सूखना, अंधापन, किसकी कमी से? विटामिन ए की कमी से। वसा विलय विटामिन प्राप्त ना होना। ये देख लीजिए इसका कार्य क्या है, त्वचा और श्लेष्मिक झिल्ली को स्वस्थ रखना, रात्रि अंधता से बचाता है। कौन? यदि हम अपनी डाइट में प्रॉपर विटामिन ए खाएँगे और मिलता किससे? मछली के तेल, दूध, दूध से बने पदार्थ, गाजर, हरी हरी तथा पीली सब्जियाँ और फल से हमें विटामिन ए मिलता है। Vitamin B one, B two, ये सारा आप देख लोगे इस चार्ट में। वीडियो देखते टाइम इन सब चीज़ों को आप नोटिस करेंगे, ठीक है। अब है हमारा संतुलित आहार। क्या है? संतुलित आहार। अच्छे स्वास्थ्य के लिए सभी पोषक तत्व क्या होते हैं? बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होते हैं। और इन्हीं पोषक तत्वों में से कोई एक हमारे दैनिक जीवन, हमारे जीवन में क्या होता है, कमी हो जाती है तो क्या हो जाता है, उससे हमारे शरीर में दुष्परिणाम नज़र आते हैं, दुष्परिणाम के लक्षण नज़र आते हैं, कोई ना कोई बीमारी हो जाती है इनमें से किसी की हमारे शरीर के अंदर कमी। बता दिया ना मैंने कौन कौन सी बीमारियां, आप देख लोगे। तो इनमें से यदि हमारे शरीर के अंदर पोषक तत्व की कमी होगी तो आपका शरीर क्या हो जाएगा, इम्बैलेंस हो जाएगा और इसके कोई दुष्परिणाम होंगे। संतुलित आहार की परिभाषा। संतुलित आहार वह आहार है जिसमें सभी पोषक तत्व होते हैं। पोषक तत्व कौन से हैं देख लीजिए, प्रोटीन, वसा, खनिज लवण, विटामिन, जल एवं हमारी आवश्यकता अनुसार उचित मात्रा में प्राप्त हो। आहार मनुष्य की केवल क्षुधा संतुष्टि ही नहीं करता, हमारी भूख को ही नहीं मिटाता आहार, लेकिन उसे पूर्णतः स्वस्थ, निरोग एवं पुष्ट बनाए रखता है। हमें ऐसा भोजन करना चाहिए जिससे सभी पौष्टिक तत्व उचित मात्रा में हमें क्या हो, प्राप्त हो। भोजन जो भी खा रहे हो खाओ, अच्छी बात है, लेकिन उचित मात्रा में खाओ और ऐसी चीज़ें खाओ जिसमें सभी पौष्टिक तत्व जो आपकी ये चीज़ें हैं वो मिलनी चाहिए। कार्बोज, प्रोटीन, वसा, खनिज और विटामिन, जल, फोक, ये सारी चीज़ें हमें मिलनी चाहिए। संतुलित आहार किसे कहते हैं? जिससे परिवार के प्रत्येक सदस्य को पर्याप्त मात्रा में ऊर्जा प्राप्त हो, जो मिश्रित आहार हो तथा जिसमें विभिन्न क्या हो, पोषक तत्व हो। पोषक तत्व शरीर के लिए उचित मात्रा में उपलब्ध हो, जिसमें भविष्य की आवश्यकताओं के लिए पोषक तत्व जो शरीर में संचय हो सकते हैं भोजन की तत्कालिक आवश्यकता से अधिक हो। ठीक है, अब है विभिन्न पोषक तत्वों की दैनिक आवश्यकताओं को प्रभावित करने वाले कारक। पहला क्या है, हमारा एज भी बहुत ज़्यादा इफेक्ट करता है पोस्ट भाई। अब क्या है, बच्चों का इस समय क्या होता है, विकास होता है, वृद्धि और विकास ज़्यादा हो रहा है, छोटे बच्चे बढ़ रहे हैं ना, तो उनको क्या है इस समय अधिक पौष्टिक तत्वों की आवश्यकता होती है, क्योंकि उनका शरीर इस समय निर्माणक कार्य करता है, तो इसलिए उनको प्रोटीन, विटामिन, खनिज, ऊर्जा आदि की आवश्यकता प्रति किलोग्राम शरीर भार के हिसाब से वयस्क से कहीं अधिक होती है। बड़ों से कहीं अधिक किसको होती है? बच्चों को पौष्टिक तत्वों की दैनिक आवश्यकताएं होती हैं, क्योंकि ये उनका शरीर क्या होता है? बढ़ने वाला होता है। ठीक है, लिंग, लिंग की बात करें तो लड़की और लड़कों को देखा जाए तो किसको ज़्यादा होती है पोषक तत्वों की आवश्यकता? पुरुषों को, क्योंकि वो लड़कियों से ज़्यादा अधिक मेहनत करते हैं और हार्ड वर्क करते हैं, इसलिए उनको पोषक तत्वों की अधिक आवश्यकता होती है। इसका कारण ये भी होता है कि उनकी भार, लंबाई स्त्रियों से कहीं अधिक होती है और शारीरिक कार्य भी वो स्त्रियों से अधिक करते हैं। शरीर के डील्ड और आकार, अब भाई कोई दुबला पतला है और कोई तंदुरुस्त है तो उसी आकार से अपना पोषक तत्व भी लेगा भाई, शरीर के अकॉर्डिंग ही वो अपना भोजन डाइट भी रखेगा। ठीक है, परिश्रम, मेहनत किस प्रकार का कर रहा है। अब ऑफिस वर्क करने वाला है और एक खेत में काम करने वाले दोनों पर्सन को देखोगे तो किसके लिए पोषक तत्व ज़्यादा, न्यूट्रिएंट फूड ज़्यादा ज़रूरी है, मतलब मात्रा किसके पोषक तत्वों की ज़्यादा ज़रूरी है? जो खेत में कार्य कर रहे हैं, क्योंकि वो शारीरिक श्रम का काफ़ी प्रभाव पड़ता है। पोषक तत्व की आवश्यकता पर शारीरिक श्रम का काफ़ी अधिक प्रभाव पड़ता है। श्रम में बढ़ोतरी के साथ साथ ऊर्जा व गर्मी में व्यय में भी बढ़ोतरी आ जाती है। यही कारण होता है कि शारीरिक कार्य करने वालों को सर्वाधिक ऊर्जा की आवश्यकता होती है। जलवायु, अब रहते कहाँ हो? गर्म गर्म इलाके में रहने वाले लोग थोड़ा खाने में क्या होते हैं, कम, और ठंडे इलाके में जो रहते हैं वो वही खाने पीने में ठीक होते हैं, वहाँ जलवायु वहाँ की ठंडी होती है। तो विशेषकर ऊर्जा की आवश्यकता पर जलवायु का भी प्रभाव पड़ता है। गर्म प्रदेशों में ठंडे प्रदेशों की अपेक्षा कम पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है। यही कारण है कि गर्मियों में हम सर्दियों की अपेक्षा कम खाते हैं, नोटिस किया होगा आपने, ठीक है। अब पोषक तत्वों की दैनिक आवश्यकताएं किस तरीके से होंगी, ये एक चार्ट दिया गया है, पोषक तत्व और कैसे कार्य करने वाले महिला को, पुरुष को, शिशु को किस प्रकार से ज़रूरत होती है, ये चार्ट आपको रीड करना है, ठीक है। तो ये आपका आज पार्ट वन का वीडियो था। आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट टॉपिक नेक्स्ट वीडियो में मिलेगा, ठीक है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले पार्ट के साथ, पार्ट टू के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।